हेलो एवरीवन, मैं अजीत चौहान vikramaditya academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी फिजिकल इंडिया की है फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया की ये कौन सी थर्ड वीडियो है। तो हमने जो पिछली वाली जो वीडियो थी हमारी, उसमें हमने Himalaya माउंटेन के बारे में जाना था कि वो कौन-कौन से उसके पार्ट हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Himalaya से हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, कौन-कौन से पीक, कौन-कौन से फीचर्स उसके अंदर हैं जिनसे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं। आज उससे अगला एक टॉपिक है हमारा कौन सा, प्लेन, मैदान। आज हम इंडिया के मैदानी भाग के बारे में इस लाइव सेशन में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो मैं लाइव सेशन को शुरू करने से पहले बोलूंगा कि एक बार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक कर दीजिए। उससे पहले Himalaya के अंदर कुछ हाईएस्ट पीक है जिनकी बात मैंने कल भी करी थी, लेकिन आज भी इस लाइव सेशन शुरू होने से पहले मैं आपको स्टैटिक जीके की जो, जो, अ, प-, प-, हिस्सा है वो आपको इस वीडियो में अभी मैं दिखाता हूं। देखिए, उससे पहले ये क्या हमारा, ये हमारा फिजिकल मैप है और ये हमारा क्या है, पॉलिटिकल मैप है। ये वाला जो हिस्सा है हमारा किसका है, ये वाला हिस्सा है हमारा Himalaya का, और इसके नीचे गंगा और जो इंडस रिवर है वो किसका है, वो हमारा प्लेन मैदान है। गंगा, ये राजस्थान वाला कुछ हिस्सा, ठीक है, ये जो ये चार पार्टों में डिवाइड है, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले हमें इंपोर्टेंट पीक्स के बारे में, highest peak of the greater Himalaya या Himalaya, ठीक है, जो Himalaya है उसके अंदर ये कुछ इंपॉर्टेंट पीक है जिनके बारे में याद रखना। कौन सी, माउंट एवरेस्ट। अब आपको पता होगा कि माउंट एवरेस्ट मैंने आपको बताया था कि जो Himalaya का सेकंड ग्रेट Himalaya जो पार्ट है उसमें क्या पड़ता है, माउंट एवरेस्ट पड़ता है, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट कहां पर, कंट्री कौन सी है, नेपाल। और इसकी हाइट कितनी है, 8848 या फिर 8850। क्यों? क्योंकि लगातार दो प्लेट, इंडो ऑस्ट्रेलियन और यूरोपियन जो प्लेट हैं, उन दोनों का लगातार कन्वर्जन होने के कारण दोनों, दोनों एक दूसरे को प्रेशराइज करने की वजह से उनका जो बीच वाला हिस्सा वो क्या हो रहा है, कंटिन्यू अप होता जा रहा है। इस वजह से जो इसकी हाइट है वो लगातार क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है। इसके बाद आपको कंचनजंगा मैंने बताया था, कंचनजंगा इंडिया के अंदर है, लेकिन क्या बताया था, अगर हम पीओके को काउंट करते हैं, पीओके पाक ऑक्यूपाई कश्मीर को ऐड करके अगर हम इंडिया की हाईएस्ट पीक देते हैं तो के टू होता है, जिसे हम गॉडविन ऑस्टिन कहते हैं, वो होती है 8611, के टू 8611। लेकिन जब हम पीओके को हटा करके और इंडिया की हाईएस्ट पीक की बात करते हैं तो हमारी आती है कौन सी, कंचनजंगा। ये कहां पर है, ये इंडिया के सिक्किम राज्य में है, ध्यान रखना। और इसकी हाइट कितनी है, 8598 मीटर।
पीओके को हटा करके ये इंडिया की हाईएस्ट है, पीओके को ऐड करके ये इंडिया की सेकंड हाईएस्ट है, और पीओके को ऐड करके हाईएस्ट क्या है, के टू है। ये वर्ल्ड की हाईएस्ट है, ये इंडिया की हाईएस्ट है विदाउट पीओके, ठीक है। इसके बाद देखते हैं मकालू थर्ड पे, ये दो पहली इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसकी, इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा, नंदा देवी, तब इस पर बात करूंगा। अभी मकालू, मकालू जो है वो भी कहां पर है, नेपाल में है, और इसकी हाइट कितनी है, 8481 किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद देखिए धौल धौलागिरी, धौलागिरी जो पीक है हमारी वो भी कहां है, नेपाल में है, और इसकी कितनी है, 8172। इसके बाद होता है नंगा पर्वत, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, और ये कहां पर है, इंडिया में है नंगा पर्वत, और 8126 किया है हाइट है। अन्नपूर्णा ये नेपाल के अंदर है, 8078 है इसकी, और नंदा देवी ध्यान रखना इंडिया के अंदर है, और ये 7817 ये इंपॉर्टेंट है। नामचा बारवा तिब्बत के अंदर है, और तिब्बत में चाइना क्यों लिखा है, क्योंकि वो तिब्बत जो चाइना के अंदर, चाइना के ऑक्यूपाइड जगह है, जो चाइना ने लिया हुआ है, किसका, तिब्बत का हिस्सा, ठीक है। जैसे हमारे पीओ के पाक ऑक्यूपाई कश्मीर है, ऐसे ही ये तिब्बत का वो हिस्सा है जो इस पर चाइना का अधिकार है, ठीक है, इसलिए तिब्बत चाइना वाला लिखा, लिखा आता है। इसका 7756 है। और गुरला मांधाता तिब्बत के अंदर है ये भी, इसकी जो हाइट है वो 7728 है। तो इसमें आपको जो इंपॉर्टेंट है वो माउंट एवरेस्ट जो वर्ल्ड की है, और ये नेपाल के अंदर है, और यह 8848 भी और 8850 भी हो सकती है। कंचनजंगा और ये आपको नंदा देवी, ये तीन इसमें से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लोकेशन याद रखनी है इसकी, तो आपको हाइट भी याद रखनी है और इन बाकी सबकी लोकेशन याद रखनी है, ठीक है। हाइट में सिर्फ इसी की याद रखनी है माउंट एवरेस्ट, क्योंकि ये फर्स्ट में सबसे ज्यादा है, ठीक है। इसके बाद अब हम बात करेंगे किसकी, प्लेन एरिया की। देखिए प्लेन का मतलब होता है मैदानी भाग, मैदानी भाग इंडिया का। भाई इंडिया में कहां कहां पर मैदान है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि 43% एरिया पर क्या हमारे में प्लेन मैदान है, ठीक है। अब मैदानों में भी हमने जो लैंड वो उसको भी बहुत सारी टाइप ऑफ डिवाइड किया हुआ है, हैं? बांगर, तराई, बांगर, खादर। अब कौन सी में क्या क्या विशेषता होती है वो इस लाइव सेशन में आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। इससे पहले देखते हैं प्लेन मैदान बारे में। The great north Indian plain, north India की, lie to the north of the peninsula and to the south of Himalayas. अब आपको पता है कि हिमालय मैंने जैसे देखो ये मैंने हिमालय आपको बताया है, और इसके बाद ये जो गंगा और इंडस के बीच का जो रिवर का जो ये है, ये क्या है हमारा, ये प्लेन मैदान है, ठीक है। क्या है, प्लेन मैदान है। तो अब इसके साउथ में है और पेनिनसुला के नॉर्थ में है, महाद्वीपीय पेनिनसुला प्लेटू, डेक्कन प्लेटू इसके नॉर्थ में है, और हिमालय के साउथ में जो बीच वाला जो हिस्सा है ये हमारा क्या है, प्लेन है। यहां पर फिर क्या है, नर्मदा, ये सतपुड़ा रेंज, छोटा नाग मालवा मालवा प्लेटू, यहाँ छोटा नागपुर प्लेटू, ये डेक्कन प्लेटू, लेकिन जो बीच वाला जो एरिया बचता है राजस्थान वाला, हरियाणा, पंजाब, ठीक है, ये सब थोड़ा सा क्या है, उत्तर प्रदेश, ये प्लेन एरिया है, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे अब, ठीक है। अच्छा, the plain extend from to three thousand two hundred, जो Himalaya था वो कितना लंबा था, 2500 किलोमीटर, और ये कितना है 3200 kilometre between the mouth of the Ganga and Indus. और गंगा और इंडस रिवर का जहां से ऑरिजिन पॉइंट है वहां से लेकर के और along to the foot of the mountain with vary from 15 to 300 kilometre, ठीक है, मैक्सिमम इतना है, और यहां तक कितना डेढ़ सौ तीन सौ किलोमीटर तक भी ये गंगा और इंडस रिवर जहां जहां तक जाती हैं वहां वहां तक ये क्या हुआ है, फैला हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखिए the plain is narrowest in Assam with जो आसाम में जाकर के जैसे जैसे ये नॉर्थ इधर साइड से वेस्ट से ईस्ट की साइड जाते हैं तो इसकी जो चौड़ाई है वो कम होती चली जाती है, क्योंकि आसाम में प्लेन एरिया है लेकिन माउंटेन भी है, तो वहां जाकर के जो इसकी चौड़ाई है वो कितनी हो जाती है, 90 टू 100 किलोमीटर हो जाती है, ठीक है। इधर हमारे मेन जो सेंट्रल इंडिया है, एमपी, उत्तर प्रदेश, ये वाले में क्या इसकी चौड़ाई ज्यादा है, लंबाई टोटल कितनी बता दिया मैंने आपको, इतनी, और जाके आसाम में इसकी जो चौड़ाई है वो क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। देखते हैं अब जो ये हमारा जो मैदानी भाग है ये कितने पार, generally the plain area recognise and consist of four division. Basically जो हमारा मैदानी भाग है हम उसको फोर डिवीजन में डिवाइड करते हैं। अब फोर डिवीजन कौन कौन से हैं, हैं? भावर, तराई, बांगर एंड खादर। अब एक एक करके क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि जो हमारा जो मैदानी भाग है उसको भागर कौन सा है, तराई कौन सा है, बांगर कौन सा है और खादर कौन सा है, ठीक है। अब इसमें इसमें हम एक एक करके जानेंगे। देखो सबसे पहले देखते हैं हम क्या भावर के बारे में जानते हैं, ये क्या कैसे बनता है। The Bhawar is the narrowest belt of 8 to 16 kilometre. जो सबसे पहली कौन किसकी बात कर रहे हैं हम, भावर की बात कर रहे हैं। तो जितनी भी मैंने आपको चारों जो लेयर या चारों जो टाइप के जो आपको मैदान बताए थे उनमें सबसे पतली जो लेयर है वो किसकी है, वो है भावर की। कितनी, 8 टू 16 किलोमीटर वाइड रनिंग ईस्ट और वेस्ट। और ये कैसे किस कहां से, ईस्ट से वेस्ट की साइड रनिंग करता है, direction along foot hills of Shivalik, और साउथ के Himalaya के साउथ में और शिवालिक के फुट पैर शिवालिक के नीचे वाले हिस्से में ये क्या हो जाता है, पाया जाता है। कौन सा, हमारा Bhawar. Himalayan river deposit their sediment. अच्छा, जितनी भी रिवर है, ज्यादातर जो रिवर है हमारी Himalaya से और यमुना, गंगा, सिंधु, सतलुज, ब्रह्मपुत्र, जितनी भी रिवर हैं सारी, ये कहां से ऑर्गेनेट है, ये सब Himalaya से हैं। तो Himalaya से जब वो ऊपर से बह करके आती हैं तो वो क्या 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 वो करती हैं, डिपॉजिट करती हैं सेडिमेंट, पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े जो सेडिमेंट अपने साथ लाती हैं वो आकर के इस क्षेत्र में क्या हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं, क्रिएटिंग एलुवियल फंस, और क्या बनाते हैं, एलुवियल फंस, फंस बनाते हैं along the foot hills, the fens consisting of gravel and unsorted sediment merge together to form the Bhawar belt. अब ये क्या कह रहा है कि जब Himalaya की, Himalaya से जो रिवर आती हैं उनके साथ बहुत छोटे-छोटे सेडिमेंट टाइप के जो फंस आते हैं वो नीचे मिल करके क्या बनाते हैं, बड़े-बड़े वो बना लेते हैं वो, ठीक है, और वो जाकर के जो जमा हो जाते हैं उनको क्या कहते हैं हम, हम कहते हैं भावर, ध्यान रखना, ठीक है। और ये सबसे पतली लेयर होती है एट टू सिक्सटीन किलोमीटर। और शिवालिक वाले जो, जो Himalaya के सबसे साउदर्न आउटर Himalaya था शिवालिक, उसके नीचे वाले हिस्से में ये हमें पाई जाती है, ठीक है। और ये ऊपर से बहाकर लाई जाने वाली, मतलब जो नदी होती है जो ऊपर से आती है उनके साथ जो सेडिमेंट लाए जाते हैं वो जमा होकर के क्या बनाते हैं, भावर बनाते हैं। ज्यादा आपको ध्यान नहीं देना है, बस इतना याद रखना है। आगे देखते हैं हम। सेकंड पे आता है Terai. The Terai is marshy. Marshy का मतलब होता है बेटा दलदली, दलदली जमीन। आपने देखा होगा जिसपे पैरों पे आप रख देते तो फिर नीचे, फिर वो ऊपर आ जाती है, ठीक है, ऐसे होती है ना दलदली जमीन सी। तो, तो marshy land tract suit of the Bhawar marked by remember remergence of ungrounded, ठीक है, stream of the Bhawar belt. अब क्या होता है, जो दलदली जो भूमि होती है ये बेसिकली भावर से निचले वाले एरिया में पाई जाती है, तराई वाली, इसमें थोड़ी, अ, दलदली भूमि होती है। Area of long the river into marshy land, ठीक है, ऑफ the executive dampness. इसका देखिए बांगर, थर्ड पे क्या है, बांगर टाइप हमारी है। The Bangar refer to the upland form, अच्छा, by deposition of older alluvial. जो बांगर होती है, देखो रिवर है, रिवर के सहारे जो सेडिमेंट डिपॉजिट हो जाते हैं। अब उनमें एक तो होता है ओल्डर और एक होता है न्यू। अब ओल्ड वाली जमीन को हम क्या कहते हैं और न्यू वाली जमीन को हम क्या कहते हैं, यहां पर यह क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना। जो हमारा बांगर है ना, बांगर में हमारी ओल्ड एलुवियल होती है। कैसे समझो भाई, सपोज करो यहां रिवर आ रही है और इसके साथ सेडिमेंट आ रहे हैं, ये लगातार यहां जमा होते जाएंगे इसके साथ, इसके सहारे किनारे पे किनारे पे, ठीक है। हर साल क्या होता है कि जो पुराने वाला होता है ये तो अंदर की साइड चला जाएगा और हर साल यहाँ पे नया जमता चला जाएगा। तो ये अंदर की साइड जो जाता है एरिया, ये क्या हो जाता है, ओल्ड एलुवियल हो जाता है, और इसी को क्या कहते हैं हम, बांगर कहते हैं, ठीक है। और यहां पर अब क्या होगा, जो फ्लड आएगा, जो बाढ़ आएगी, वो नए वाले एरिया पे ज्यादा है क्योंकि ये दूर हो जाएगा उससे। जहां जहां रिवर रहेगी, रिवर के नजदीकी वाले एरिया में बाढ़ ज्यादा आने के चांस होते हैं या दूर वाले में, तो नजदीक वाला जो एरिया होता है वहां पर बाढ़ आने के ज्यादा चांसेस होते हैं। तो ये ज्यादा ध्यान रखना कि ओल्ड एलुवियल को हम क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं, ध्यान रखना। ये, ये old deposition of old alluvial in river beds. River bed का मतलब है जो रिवर अपने साइड जो, जो सतह बनाती है, वो उसको क्या कहते हैं, रिवर बेड्स कहते हैं। जो ओल्ड जब पुरानी जमीन होती है वो पीछे की साइड जाती जाती है और हर साल, हर दिन, हर रोज नई जमीन, नई जगह उसके पास वाले एरिया में जमती चली जाती है, ठीक है। इसको क्या कहते हैं हम, बांगर कहते हैं, याद रखना। नेक्स्ट देखिए खादर। अब खादर में सिर्फ आपको एक चीज रखना है, उसमें किसकी बात करी थी हमने, ओल्ड की, और इसमें क्या करेंगे हम, इसमें देखो never, the khadar is composed of never alluvial and forms and flood plain along with river, और इससे जो दूर होता चला जाएगा river bank, it is allow land formed by deposition of detritus of new alluvial. Main चीज इसमें क्या, न्यू, जो हमारी खादर होती है उसमें न्यू एलुवियल होता है, और जो हमारी पिछले हमने बात करी थी किसकी, बांगर की, उसमें ओल्ड एलुवियल होता है, ठीक है। समझ गए होंगे दोनों इन चीजों को आप। बस ये याद रखना कि नई एलुवियल क्या होता है कि जैसे जैसे ये रिवर आएगी, रिवर के यहाँ वाले जो पास वाला जो एरिया जमा होगा ये नया न्यू होता है, और जैसे जैसे चला जाता है ये ओल्ड होता चला जाता है। वही सेम कॉन्सेप्ट होता है। ओल्ड को क्या कहते हैं, ओल्ड एलुवियल को क्या कहते हैं, और न्यू एलुवियल या न्यू जो, जो रिवर बेड्स जो बनाती है अपने पास में उसे हम क्या कहते हैं, खादर कहते हैं न्यू को, और बांगर कहते हैं किसको, ओल्ड को, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही है। अगली जो हमारी जो वीडियो होगी वो उसमें हम बताएंगे किसके प्लेट्यू के बारे में बात करेंगे, और इनसे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं। ज्यादातर आपको जो क्वेश्चन आते हैं वो माउंटेन से आते हैं या फिर प्लेट्यू से पूछे जाते हैं। प्लेट्यू आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, वो वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। आपकी मंडे को होगी, आपके उसी टाइम सिक्स पी एम पर ही होगी, ध्यान रखना, बिल्कुल मंडे वाली क्लास आपको मिस नहीं करनी है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।